भारत के इतिहास में अब तक सबसे ज़्यादा बजट 600 करोड़ रुपए से बनने वाली फिल्म Kalki 2898 AD ने पूरी दुनिया में धूम मचा रखी है। 27 ऑफ जून को इस फिल्म को इंडिया और पूरी दुनिया में रिलीज़ किया गया और मैं नॉर्थ America का देख रही थी कि नॉर्थ America में Kalki 2898 AD ने अब तक 7 टू 10 मिलियन डॉलर्स का बिजनेस कर डाला है। नॉर्थ America में सिनेमा हाउसेस के बाहर लंबी लाइनें हैं और लोग इसकी टिकट लेने के लिए बेताब हो रहे हैं, लेकिन टिकट नहीं मिल रही क्योंकि हाउसफुल है। तो आखिर ये Kalki 2898 AD है क्या और इसका ये नाम क्यों है? ये एक सागा है, ये एक एपिक है, ये Mahabharata का सीक्वल है। Mahabharata के 6000 साल बाद की कहानी है, Kalyug की कहानी है, Kalki की कहानी है, काली की कहानी है, काशी सिटी की कहानी है, तबकाती तकसीम की कहानी है। अगर आपने साइंस फिक्शन मूवीज़ देख रखी हैं, कुछ दुनिया की बेहतरीन मूवीज़ जिनको कहा जाता है ट्रॉय और इसके अलावा Lord of the Rings, Avatar, तो ये फिल्म उन फिल्मों के टक्कर की मूवी है। साइंस फिक्शन भी है लेकिन हिस्ट्री से जुड़ी हुई है। इस फिल्म का the larger than life character Vishwatma play किया है Amitabh bachan ने, और क्या किरदार प्ले कर डाला है Amitabh bachan ने, भाई वाह। और एक और कैरेक्टर जिसको कमल हासन ने निभाया है वो है सुप्रीम यास्किन। विश्वात्मा जिस कैरेक्टर को Amitabh bachan ने प्ले किया है, कहा जाता है कि लॉर्ड कृष्ण ने श्राप दिया था विश्वात्मा को कि वो Kalyug में भी जिंदा रहेगा, वो नहीं मर सकता, नहीं मरेगा, और Kalyug में जब Kalki Avatar आएंगे तो वो उनको असिस्ट करेगा। तो ये Kalyug की कहानी है जो कि इस वक्त चल रहा है। लेकिन Kalyug 1 लाख साल, लेकिन ये Kalyug के फोर्थ फेज, चौथे फेज की कहानी कही जा रही है। अगर आपने Mahabharata देखी है या आपने Mahabharata पढ़ रखी है तो हो सकता है कि ये फिल्म समझने में आपको आसानी हो जाए, लेकिन अगर आप Mahabharata के बारे में नहीं जानते तो फिर आपको ब्रेन एक्सरसाइज करनी पड़ेगी, क्योंकि ये मूवी बहुत ज़हानत, बहुत इंटेलिजेंस से बनाई गई है। आ, ये कोई आम कहानी नहीं है, ये कोई आम फिल्म नहीं है। इसको देखने के लिए आपको अपने दिमाग पर जोर डालना होगा। क्रिटिक्स का ये कहना है कि जो इसका पहला हाफ है या पहले 30-40 मिनट्स हैं, उसमें आपको, क्योंकि ये फिल्म की बुनत अभी जारी है तो आपको समझने में मुश्किल होगी, लेकिन उसके बाद ये फिल्म इतनी तेज़ रफ्तारी के साथ चलेगी कि आप अपनी सीट से उठ नहीं पाएंगे। और ख़ास तौर पर कहा जा रहा है कि फिल्म के लास्ट 30 टू 40 मिनट्स तो आपको हिला कर रख देंगे और अपनी सीट से उठने नहीं देंगे। लगता है कि ये फिल्म Kalki 2898 AD ऐसा बिजनेस करेगी जो अब तक इंडिया की तमाम फिल्मों के रिकॉर्ड तोड़ देगी। इसके डायरेक्टर बहुत छोटी उम्र के हैं, कम उम्र हैं, लेकिन फिल्म उन्होंने बहुत बड़ी बना डाली है। मैं कहना चाहूँगी कि नाग अश्विन वेल डन, ज़बरदस्त, बहुत आपने ऐसा काम कर डाला है जो करना बहुत मुश्किल होता है। उसके लिए बड़ी बहादुरी चाहिए होती है, क्योंकि उसमें ये डर रहता है कि आप जब साइंस फिक्शन मूवी बनाएंगे जिसकी असल में कहानी हिस्ट्री से जुड़ी हुई है और उसमें एक आइडियोलॉजी भी है, उसके अंदर आपने 6000 साल बाद की दुनिया फ्यूचर भी दिखाना है, तो आप उसको कैसे कर पाएंगे? आपने उसमें ये तलवार की धार पर चलने का काम था जो उन्होंने कर डाला कि उसमें आप पास्ट भी दिखा रहे हैं, उसमें आप प्रेजेंट भी दिखा रहे हैं, उसमें आप फ्यूचर भी दिखा रहे हैं। इस फिल्म का विश्वात्मा का रोल कहा जाता है कि विश्वात्मा की मुलाकात एक बार पृथ्वीराज चौहान से भी हुई थी। पृथ्वीराज चौहान ने एक बंदा देखा जो कि ज़ख्मी हालत में, कपड़े फटे हुए और उसके सर पर एक फोरहेड पर एक सुराख भी था। उसको देखा और फिर उसको उठाकर लाए और उसका इलाज किया गया, लेकिन उसके ज़ख्म नहीं भर रहे थे। तो पृथ्वीराज चौहान ने उससे ये पूछा था कि क्या तुम विश्वात्मा हो? तो शायद उसने आगे से ही कहा था कि हाँ। लेकिन ये कैसे पता चला पृथ्वीराज चौहान को? अगर हमने ये बात स्टार्ट कर दी तो ये कहानी किसी और तरफ निकल जाएगी। हम बात कर रहे हैं Kalki 2898 AD पर। ये फिल्म काशी शहर से स्टार्ट होती है। दुनिया ख़त्म हो चुकी है, यानी ये धरती, ये ज़मीन, ये प्लैनेट ख़त्म हो चुका है और सिर्फ एक आखिरी शहर, लास्ट सिटी बचा है और वो है काशी। वैसे तो कहा जाता है कि दुनिया का, यानी इस प्लैनेट का, इस धरती का पहला शहर भी काशी था, तो आखिरी सिटी भी इसके अंदर काशी दिखाया गया है और गंगा का पानी खुश्क हो चुका है। जो इंसान, जो लोग कुछ बाकी रह गए हैं काशी सिटी के अंदर, वो बहुत बुरे हाल में हैं। उनके पास ना खाने को है ना पहनने को है, तबाही हो चुकी है। जैसे कि एक बहुत बड़ी जंग के बाद किसी शहर की तबाही नज़र आए, वैसी ही तबाही इस फिल्म के अंदर काशी सिटी की दिखाई गई है। लेकिन इसी काशी सिटी के ऊपर एक और सिटी है। जैसे आप सोच सकते हैं कि कोई एलियन स्पेसशिप आकर खड़ा है और वो एक कॉम्प्लेक्स है और उस पर हुक्मरानी है सुप्रीम यास्किन की। सुप्रीम यास्किन वो है कि जो काशी शहर की नौजवान लड़कियों को उठवा लेता है, पकड़कर कॉम्प्लेक्स में ले जाता है और वहाँ के इस तरह का ट्रीटमेंट किया जाता है। और फिर जब चार या छः महीने होते हैं तो उनमें से एक सीरम निकाला जाता है और वो सीरम सुप्रीम यास्किन के ज़िंदा रहने के लिए बहुत ज़रूरी है। ये जैसे हम पुरानी दास्तानें सुनते हैं ना कि किसी की, किसी बादशाह की, किसी जिन की, किसी राजा की जान किसी तोते में थी या किसी और परिंदे या जानवर में थी, तो इसके अंदर सुप्रीम यास्किन की जान ये दिखाई जाती है कि उसको ज़िंदा रहने के लिए और ताकत हासिल करने के लिए काशी सिटी की नौजवान लड़कियों का इसमें से एक सिरम जो उस वक्त निकाला जाए कि जिस वक्त उनकी प्रेगनेंसी का कोई ख़ास वो पीरियड चल रहा हो। लेकिन इसके अंदर ये भी दिखाया गया है कि उस वक्त लड़कियां जो हैं वो उनकी ये सलाहियत कम होती जा रही है बच्चे पैदा करने की। अगर आपने चिल्ड्रन ऑफ मैन देखी है तो उसके अंदर भी वो टाइम दिखाया गया था कि जब ये दुनिया ख़त्म हो चुकी है और वो टाइम आ चुका है कि जब लड़कियां, महिलाएं बच्चे पैदा नहीं कर पा रही। बहुत कमाल की मूवी है चिल्ड्रन ऑफ मैन। जैसा मैंने कहा कि आपको लॉर्ड ऑफ द रिंग्स याद आएगी, आपको ये मूवी देखते हुए ट्रॉय याद आएगी, आपको ये मूवी देखते हुए एवाटार याद आएगी। तो सुप्रीम यास्किन दीपिका को भी कॉम्प्लेक्स में ले जाता है और दीपिका भी प्रेग्नेंट है और उसी वक्त ये भी ख्याल किया जा रहा है कि एक अवतार ने जन्म लेना है और सुप्रीम यास्किन को उस अवतार से ख़तरा है, यानी Kalki Avatar. आप ये कह सकते हैं कि इसके अंदर Kalki Avatar भी मौजूद है, इसके अंदर काली का रोल भी मौजूद है, इसके अंदर Mahabharata के कई एक कैरेक्टर्स मौजूद हैं, लेकिन उनको समझने के लिए कि ये कैरेक्टर वो है आपको बहुत मेहनत करना पड़ेगी। तो विश्वात्मा यानी Amitabh bachan ये कहते हैं कि वो दीपिका को बचाएंगे और वो दीपिका को बचाने की हर तरह की कोशिश करते हैं। इसमें prabhas जो कि बाहुबली के सुपरस्टार थे, उनका रोल बहुत बड़ा रोल है, लेकिन वैसा नहीं है। तो अगर लोग इसको इसलिए देखने जाएंगे कि उन्होंने बाहुबली के prabhas को देखना है तो शायद उनको मायूसी हो कि इस कि इसमें इस मूवी में वो कॉमेडी करते हुए भी नज़र आते हैं, जो कि इतनी अच्छी उन्होंने कॉमेडी नहीं की, लेकिन उनका रोल क्योंकि जैसा मैंने आपको बताया कि 6000 साल बाद की भी कहानी है, तो इसमें आप सोच सकते हैं, अभी अगर आप सोचें कि आज से एक हज़ार साल के बाद क्या होगा, दुनिया कैसी नज़र आएगी, तो आपको जो जो कुछ उसके लिए सोचना पड़ेगा वो सब कुछ इस मूवी में दिखाया गया है। आपको ऐसी मशीन्स भी नज़र आएंगी, आपको ऐसे रोबोट्स भी नज़र आएंगे, आपको आ, ऐसे साइंसी ईजादात, इन्वेंशंस या जिसके बारे में हम अभी सोचते हैं वो ऐसी चीज़ें भी नज़र आएंगी। ये एक सिंबॉलिक मूवी है। आप इसको एक कलेक्टिव कॉन्शियसनेस की कहानी भी कह सकते हैं। ये एक तबकाती तकसीम की कहानी भी हो सकती है जिसमें कुछ लोग भूख की वजह से मर रहे हैं, जबकि उन्हीं के साथ एक और तबका ज़िंदा है जो अपनी ज़िंदगी की तमाम अय्याशियाँ कर रहा है। जैसे कि मैंने कहा कि एक कॉम्प्लेक्स ऊपर है, जबकि नीचे जो शहर है उसमें लोग भूख से मर रहे हैं, जबकि सुप्रीम यास्किन एक सुप्रीम वर्ल्ड में ज़िंदा है। तो एक कलेक्टिव कॉन्शियस क्या ज़रूरी है, क्या करना चाहिए, क्या हो रहा है, आपको आप इसको कहीं पर भी अप्लाई करना चाहेंगे इस मूवी को आप कर पाएंगे, क्योंकि इसके अंदर एक आइडियोलॉजी भी है, इंसानियत की आइडियोलॉजी भी है। तो और साथ में जैसा मैंने आपको बताया कि तारीख़ी कहानी है और ये बात कही जाती है का, कि Kalki Avatar आएंगे और उस वक्त फिर क्या क्या होगा, तो वो सब कुछ भी इसके अंदर दिखाया गया है। अगर आप ये फिल्म देखने जा रहे हैं तो ये फिल्म तीन घंटे की फ़िल्म है। आपको टाइम निकाल कर जाना होगा, आराम से, सुकून से, और वहाँ पर तीन घंटे तक बैठे रहना होगा। जा रहा है कि इसका टिकट भी बहुत ज़्यादा है, लेकिन साथ में ये भी कहा जा रहा है कि पैसा वसूल। फिल्म ऐसी है कि आपका पैसा वसूल हो जाएगा, तो ज़रूर देखने जाइए और एंजॉय कीजिए।